Hello, Good Morning Class Happy Diwali to all of you I hope आपने बहुत ही सिंपल और सही तरीके से दिवाली सेलिप्रेट की होगी अब बात करते हैं अपने क्लास की हम बिजनेस कम्यूनिकेशन एंड मैनेज्मेंट पेपर में यूनिट नमबर टू शुरू करेंगे और यूनिट नमबर टू पर्चेजिंग मैनेजमेंट या पर्चेज मैनेजमेंट है और इस यूनिट में हम ये सीखेंगे ये समझेंगे कि एक और्डिनेरी पर्चेजिंग के बजाए purchasing management जो कि किसी भी organization के लिए सबसे important होता है उसको किस तरीके से administrate करना चाहिए जब हम purchasing की बात करते हैं तो इसको साधरन शब्दों में हम cryan यानि cry करना कहते हैं cry करना मतलब खरीदना हम अपने जरूरत का जितना भी requirement होती है उसको market से लेते हैं और बदले में पैसा चुकाते हैं वस्तु को खरीद लेते हैं लेकिन अपनी जरूरत की और जरूरत के सामान को खरीदने के अलावा किसी भी field में या management में या किसी भी organization में बहुत स्तर पर क्रेन की प्रक्रिया चलती रहती है इसलिए सिर्फ हम ही एक क्रेता या खरीदार नहीं होते हैं अलग-अलग संगठनों से जुड़ेवे लोग अलग-अलग सतर के क्रेता माने जाते हैं जोनरली हम चार तरह के खरीदार यानि क्रेता बोल सकते हैं एक तो consumer यानि उब्भुकता जो कि हम हैं दूसरा होता है mediator यानि मध्यस्त तीसरा होता है सरकारी एजन्सीज जिसको हमको अपना एक tax के रूप में सरकार को उन एजन्सीज को पे करना होता है और एक होता है निर्माता यानि की production unit जो कि सुपात को बनाती है तो यह सभी प्रकार के जो डिपार्टमेंट्स हैं इन सभी प्रकार के डिपार्टमेंट्स में खरीद का कारिया चलता रहता है तो यह सभी खरीदार की श्रेड़ी में आते हैं आप जो कंजूमर है वो चारों प्रकार का जो हमने दित पड़ा है कि यह जो क्रेटा होते हैं वह चार तरके होते हैं कि अधियोगता भी क्रेटा है मद्यस्त निर्माता और सरकार की जो एजिंसिया है उपात को खरीथती है उनकी ज़रुद की चीजों को तो यह सब बहुत बड़ा होता है और जितना बड़ा डूप होता है उतना ही जादा इसका इंपक्त होता है वह किसी में प्रॉडक्ट के डिमांड पर उसकी प्राइस पर उसका सीधा इपड़ता है हमने ये पड़ा है कि एक जो retailer होता है वो अपना जो सामान होता है वो एक wholesaler से खरीकता है और जो wholesaler होता है वो या तो किसी mediator से contact करता है या सीधे production unit से अपने product को खरीकता है और consumer तक पहुंचाता है तो अपने अपने इस तर पर ये सभी लोग क्या होता है consumer होता है सभी उप्भोकता वर्ग होता है क्रेटा वर्ग होता है उप्भोकता तो जो वस्तु को उप्भोक करता है लेकिन जो फुटकर व्यापारी होते हैं वो उप्भोक के उदेश्य से उपात को खरीदते नहीं है इसलिए हम उसको उप्भोकता नहीं कहेंगे तो वो क्या तो यह जो purchase behavior होता है इन सभी का इसके लिए एक कुशल प्रबंधन की बहुत जरुरत होती है अब हर जो क्रेता अपने इस तरह पर एक कुशल प्रबंध के द्वारा अपने उस उत्पात को consumer तक पहुंचाता है अगर वो अपने खरीद के समय उचित दाम पे उस वस्तु को न ayraka, पहुचित कीमत पर नहीं खरीदेगा चित अगरktion मात्रा में नहीं खरीदेगा उचित quality अगर नहीं खरीदेगा, तो उसका सीधा अशर उस उस पाथ के बिक्री पर आता है हम कुद यह समझते हैं कि हम जब मार्केट जाते हैं और अपने लिए कोई ज़रूरित का समान करीते हैं तो हम बहुत सारा थोड़ा रिसर्च करके घर से समझ के हमें क्या खरीदना है या हम जो प्रोड़क्त करीद र में ध्यान रखते हैं वही सारे रूज क्रेता या क्रे का मैनेजमेंट बन जाता है और इसी तरह से हर क्रेता चाहे से फोटकर व्यापार से जुड़ा हो थोग्यापार से जूड़ा हो या किसी और बड़े ओर्नेजिशन चैन में अपने उत्पात को खरीदे समय उसके होना बहुत ज़रूरी होता है देखे हम purchasing management के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं जिसे हमने क्रेय ट्रबन का है purchasing management is a department of in an organization responsible for purchasing activities तो purchasing management का होगा किसी भी ऐसे संगठन में जहां खरीब की या क्रेय की क्रियाई चालू रहती हैं उन सभी क्रेय की क्रियाओं को सही डंग से संपाजित करने के लिए क्रेप रबन ज़रूरी होता है purchase is the most important function in any organization खरीदना किसी भी संगठन के लिए सबसे ज़रूरी कार्य होता है purchase is the first element which affects the product cost जो खरीद होती है उत्पात की या उत्पात से जुड़ी वी जितनी चीज़ों की हम खरीदारी करते हैं समझ लिजे कि मुझे एक बैग बनाना है और उस बैग को बेचना है तो उस बैग बनाने के लिए जो ज़रूरत का जितना सामान होगा वो सारफ कहां से आएगा मुझे खरीदना पड़ेगा तो मेरी जो खरीद है अगर मैंने किसी बैग को बनाने के लिए जतना ज़रूरत का सामान है वो मैंने अगर 500 रुपीस में खरीदा है इन सब के बावजूति में उस product की cost पर effect नहीं आने दूंगी और कभी उसको 200 में बेश दूंगी कभी 1000 में बेश दूंगी ऐसा तो नहीं हो सकता हमारा जो purchasing का behavior रहेगा उस पर जो हमने खरीब की जो rate अपने पैसे जो लगाए है वो सीधा impact करेगा हमारी उस cost को हम यह जरूर स मेरा 1000 रुपे खर्च हो गया है तो मैं उस product की cost को 1000 या इस से जादा रखूंगी The purchasing management department assures that all goods, supplies and inventory needed to operate the business are ordered and kept in stock कि जो purchasing management होता है वो यही सिखाता है कि product की जो demand है या उसकी supply है वो सही तरीके से चालू रहे और सही समय पर हमारे पास उचित मात्रा में stock हो जो हमें बीचना है It is also responsible for controlling the cost of the goods, ordered controlling inventory levels and business strongly relationships with the suppliers जब हम अपनी एक छोटे स्तर की bag की बात करते हैं तो जहां संगठन की बात हैंगी वहां तो लाकों करोरों की purchasing होती है तो वहां पर जब कोई भी बड़ा विक्रेता होता है वो अपने जो suppliers होते हैं या अपने जो buyers होते हैं जो purchaser होते हैं उन क्रेताओं को satisfy करने के लिए हमेशा अपनी उस cost को control रखता है जो उस product को या उस product से जुड़ेवे माल को बनाने के लिए लगने वाली है अगर वो समय समय पर अपनी product की cost को बढ़ाता रहेगा तो इससे उसके जो खरीदार होंगे वो धीरे धीरे अपना mind change करेंगे और किसी अन्य विक्रेता से माल को खरीबने जाएंगे क्रेता को क्या चाहिए क्रेता को चाहिए विश्वास वाला product अच्छी quality वाला product अच्छी कीमत पर उनको जो मिले product और अगर कोई भी विक्रेता होगा अगर क्रेता को इन सभी मुख्ये बातों पर satisfy नहीं करता है तो क्रेता दूसरा भी क्रेता ढूंड लेता है इसलिए purchasing management क्या जो manager होता है वो इस बात का विश्वास ज्यान रखता है कि जो product की cost है वो बहुत जादा high पे ना जाए अगर ऐसा होगा तो उनके क्रेता टूटेंगे वो किसी और से अपना सामान करेंगे तो इसके लिए purchasing management की ज़रूरत परती है ताकि वो अपने supplier को timely satisfy करे और उनके product को available करा है अब किसी भी संस्था में क्रे का प्रबंद करना क्यों ज़रूरी है से क्या फाइदा है या कौन से aim से objectives fulfill होते हैं तो सबसे पहला जो फाइदा है manage करने का वो यही है to keep department's expenses low जितने भी खर्च होते हैं organization के उन खर्चों को कम रखने के लिए product का management ज़रूरी होता है development of goods and new vendors हम purchasing management से इतनी strategies और अपने product को बिक्री के लिए तयार करते हैं और उसको इतने अच्छे तरीके से launch कर पाते हैं उससे हम नए नए अपने क्रेताओं को पैदा भी कर सकते हैं development of good relations with the exciting suppliers हम एक अच्छा relation बना पाते हैं क्योंकि हमने अपने इस product के लिए अपने जितने भी supplier से उनको satisfy किया होता है training and development of personal employees in departments जो purchasing management है इस management से वहां के जो employees होते हैं उनको सीखने को मिलता है उनका prescription किया जाता है और उससे उनका विकास होता है तो maintain proper up to date records of all transactions और जो purchasing management होता है उसके हाथ में होता है कि वह जितने भी खर्चे कर रही है जितने भी products को खरीद रही है उन सारे products की वह पूरी transaction detail को up to date रखता है और जैसे जैसे खरीदारी बढ़ जो जितने भी formalities होती है उनको up to date records रखता है participating in development of new material and products product का जो management होता है वो management हमेशा ने ने बाजारों में ने ने उत्पादों को launch करने के लिए तयार रहता है और उसमें participate करता है to contribute in product improvement और जो purchasing behavior होता है या suppliers को satisfy करने के लिए वो हमेशा की कोशिश करते हैं कि अपने product में कुछ ना कुछ improvement लाई जाए जिससे उनके suppliers खुश रहे हैं to avoid stock out situations कभी भी वो ऐसी इस्तती बनने नहीं देते हैं जब उनके suppliers को खाली हाथ जाना पड़े to develop policies and produce वो नहीं नी policy products related और प्रक्रिया को launch करती रहती हैं जिससे उनको काम को कम समय में जादा से जादा वो अपने उत्पादन को बढ़ा सके अब आप देखें importance of purchasing हम पढ़ते हैं कि purchasing की क्या importance है ये क्यों ज़रूरी है या कौन-कौन सी ऐसी जो बाते हैं जिनका विशेश धियान किसी भी प्रडियू या आपन कह सकते हैं purchasing management में रखी जाती है कि कोई भी क्रेता होगा वो अपने क्रेय प्रबंद के अंतरगत निम्न बातों का ध्यान रखता है तो सबसे पहले कोई भी क्रेता वस्तु को खरीदने से पहले जिन सिध्धानतों को follow करता है वो है buying material at right quality वो जो भी material खरीदता है वो सही quality की होनी चाहिए in right quantity उसकी जो मात्रा होती है वो भी सही होनी चाहिए from the right source सही जगह से वस्तु को खरीदना हम एक journal भी product लेकर आते हैं और हमें पता सुलता है कि हम जिस दाम पर लाएं उससे कहीं सस्ते दाम पर किसी और शॉप पर मिल रहा है तो हमें बड़ा अफसोस होता है होता है तो हमें क्या suggestions दिये जाता है कि सही जगह से थोड़ा study करके या market में गूम के गूम के shopping करनी चाहिए ताकि आ नहीं गटिया quality की product हमारे घर तक पहुंच जाती है और वो पैसे भी return नहीं होते हैं तो हम जिस source से अपना माल मंगवा रहे है उस source की बारे में पूरी सही जानकारी होनी जरूरी है at the right price price कीमत क्या रखेंगे इस बात का धियान रखते है right service जो सबसे important चीज है अगर कोई ब के deliver होना चाहिए सही time पर हमको मिलना चाहिए transport की क्या सुईदा है समझ लिजे हमने washing machine खरीदा है तो जब हम खरीदने जाएंगे तो हम उनसे पूछेंगे कि आप इसको किस समय कहां पर product को पहुंचाना चाहते हैं transport के लिए कौन सा आप माध्यम इस्तमाल करेंगे और जो contract है अपना अगर किसी बड़े बहुत समझ लिजे कि बहुत जादा product आप खरीद रहे हैं जिससे आपने एक washing machine का showroom खोलना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे कि आपने जो एक अनुबन के ताहत हम उनको अपने permanent suppliers बनाना चाहते हैं तो हमसे एक अनुबन रखेंगे त सम्मधित जो प्रक्रिया होती है उसको सही तरीके से लागू कर सकें तो overall हम यह देख सकते हैं कि यह सभी प्रकार के सिधान्त है quality, quantity, source, price इन सब बातों का क्रेता को ध्यान रखना चाहिए